अगर आप लोग हिमाचल से हो और कम से कम दसवीं पास हो तो आप लोगों को नौकरी का मौका मिल रहा है। तो जैसे कि डिपार्टमेंट्स आप सभी को बताते हैं, उसी की साइट पर हम ओपन किए हुए हैं इस टाइम। तो सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कसौली में ऑक्सिलरी स्टाफ की रिक्रूटमेंट आउट की गई है। आखिरकार क्या टर्म एंड कंडीशंस, क्या एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशंस रखी गई हैं, पोस्ट कितनी होंगी, किस तरह अप्लाई करेंगे, ये पूरी डिटेल आपको लोगों को सबमिट करवाई जाएगी। तो जो भी लोग नौकरी लेना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी नौकरी हो, चाहे वो गवर्नमेंट नौकरी हो, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर नौकरी हो, इंफॉर्मेशन आप सुन सकते हो। बाकी इस पोस्ट को फिलअप करना या फिर फिलअप नहीं करना वह पूरी तरह से आप लोगों पर डिपेंड करता है। तो चलिए फिर बिना वक्त ज़ाया किए हुए जो इन्फॉर्मेशन, जो एडवर्टाइजमेंट जारी की गई है वो आप लोगों को बताते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो इन्फॉर्मेशन आप लोगों की मोबाइल स्क्रीन पर इस टाइम दिख रही होगी। तो जैसे कि हम हर एडवर्टाइजमेंट को बताने से पहले उसकी लास्ट डेट पहले ही बता देते हैं ताकि लोगों को कोई परेशानी ना हो और अपना वो कीमती वक्त बचा सकें। तो सबसे पहले आपको बता दें तो यह एडवर्टाइजमेंट जो थी वो 24 अगस्त वगैरह में जो है वो पब्लिश कर दी गई होगी, बट इसकी जो आखिरी डेट है, लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने की, वो है 25 सितंबर 2023। तो अभी तक काफ़ी दिन है आप लोगों के पास, 25 सितंबर तक आप लोगों के पास समय है। अब बताता हूँ आपको जो विज्ञापन सूचना जारी की गई है। तो निम्नलिखित अर्थों को पूरे करने वाले भारतीय नागरिकों से सहायक कार्मिक के एक पद के लिए जो ऑक्सिलरी स्टाफ होता है उसके लिए आवेदन आमंत्रित यहाँ पर किए गए हैं और ये पूर्णतः जो होंगे वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस होंगे, ठीक है। तो अनुबंध आधार पर आपको रखा जाएगा जी, आपको ध्यान रखना है कि आपको रेगुलर नहीं बल्कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर रखा जा रहा है। दूसरी तरफ बात करें तो जैसे कि पोस्ट का नेम मैं आपको बता ही चुका हूँ, सहायक कार्मिक अनुबंध आधार पर रखा जाएगा, पदों की संख्या एक ही रखी गई है। उसके बाद जो शैक्षणिक योग्यता यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी वो टेंथ पास यहाँ पर रखी गई है। अब बात आती है कि अगर वहाँ पर आपको काम दे दिया जाएगा तो आपको काम क्या करना होगा, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले प्रयोगशाला की सफाई, जो भी लेबोरेटरी की सफाई या धुलाई होती है वो आपको करनी होगी। स्वच्छता जो हाइजीन होगा वो आपको करना होगा। नमूनों की प्राप्ति, आपको पता होगा कि जब आप स्कूल में वगैरह में पढ़ते थे तो वहाँ पर लेबोरेटरी के जो काम करते थे लोग, वो सभी काम आपको करने होंगे, ठीक है। जो भी वहाँ पर लैब लेबोरेटरी असिस्टेंट वगैरह होते थे उसी हिसाब से ही आपको वहाँ पर भी काम करना होगा। जो भी आपको सामान वगैरह दिया जाएगा उसका रख रखाव, रिकॉर्ड वगैरह जो भी होता है वो पूरी तरह से आप पर निर्भर करेगा। आयु सीमा की बात करें तो 18 से 27 वर्ष के जो भी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर सैलरी की बात करें तो अठारह हज़ार रुपये जो है वो आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी, ठीक है। तो सैलरी आपको अठारह हज़ार रुपये जो है वो दी जाएगी। तो यहाँ पर लिखा गया है संस्वीकृति पदाधिकारी के अनुसार वार्षिक वेतन वृद्धि के प्रावधानों के साथ रुपये अठारह हज़ार जो है वो दिया जाएगा। चयन प्रक्रिया, अब बात आती है कि शॉर्ट लिस्ट किस प्रकार किया जाएगा, तो वो आपकी लिखित परीक्षा पर आधारित रहेगा, जो आपका रिटर्न वहाँ पर लिया जाएगा। तो रिटर्न में आपके जो टेंथ लेवल के ही एग्ज़ाम होता है उसी हिसाब से प्रश्न जो है वो आपके वहाँ पर आएंगे, जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको होंगे।
और इसके लिए टाइमिंग आपको साठ मिनट की दी जाए, यानी एक घंटे के अंदर यह आपको क्वेश्चंस करने होंगे, ठीक है। तो साठ क्वेश्चन ही आपको करने होंगे साठ मिनट के अंदर। तो न्यूनतम जो मार्क्स है इसमें चालीस प्रतिशत तो आपके आने ही चाहिए, तभी आपके जो है वो यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट वगैरह किया जा सकता है। मतलब चालीस परसेंट नंबर आपके होने ही चाहिए इसमें जब आप इस टेस्ट को दोगे। तो अगर टाई मामले हो जाते हैं, यानी कि अगर दोनों के एक जैसे मार्क्स हो जाते हैं, तो यहाँ पर अंक बराबर होने की स्थिति में ऐसे मामलों को निम्नलिखित मानदंड को एक के बाद एक जब तक टाई सुलझ नहीं जाते तब तक लागू कर दिया जाएगा। बाकी जन्मतिथि के आधार पर जो बड़े उम्मीदवार होंगे उनको प्राथमिकता दी जाएगी। तो जो भी लोग आप अप्लाई करना चाहते हैं वो 25 सितंबर 2023 से पहले पहले अपने फॉर्म कहाँ पर पहुँचाएंगे, तो आपको बताता हूँ मैं वेन्यू या फिर आप कह सकते हो कौन एड्रेस होगा आपका। तो एड्रेस आपका रहेगा निदेशक केंद्रीय अनुसंधान संस्थान कसौली, जिला सोलन, हिमाचल प्रदेश, जिसका पिन कोड होगा एक सौ तिहत्तर दो सौ चार। तो 25 सितंबर 2023 से पहले पहले यह सभी फॉर्म आपके पहुंच जाने चाहिए, ठीक है। बाकी कोई अगर इंफॉर्मेशन आपको लेनी है तो यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको दिए गए हैं। बाकी जो फॉर्म है इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से सिंपली इस फॉर्म को आप फिलअप करने के बाद जो जो भी आपको महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स होंगे वो साथ में ज़रूर भेजने हैं, ठीक है। महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स जो होंगे वो आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हो, जैसे कि आपकी टेंथ की मार्क लिस्ट होगी, बाकी हिमाचली बोनाफाइड का सर्टिफिकेट वगैरह, तो ये सभी जो है वो फॉर्म आपको साथ में ज़रूर भेजने हैं, ठीक है। तो चलिए फिर यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को जो है वो बतानी है। बाकी जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं।